तो चलिए दोस्तों, आज हम यहाँ पे बताएंगे कि अभी जो रिसेंट में न्यूज़ चल रही है यूपीआई ट्रांजैक्शन के ऊपर से बहुत वायरल हो रही है, जिसमें कि बताया जा रहा है 2000 से ऊपर के ट्रांजैक्शन करने पर लगेगा एक रुपया या फिर एक पॉइंट पाँच का चार्ज। तो इस तरह से क्या ये न्यूज़ सही है और किसके लिए सही है ये भी हम चलिए देख लेंगे। तो आपको क्या करना है, गूगल पे आना है, यहाँ पे आपको सर्च करना है upi charge,
अरे अथी केहन करले छै?
upi charge search करना है। उसके बाद यहाँ नीचे स्क्रॉल कीजिएगा तो यहाँ पे देख सकते हैं upi transaction charges N P S I has advice that. यहाँ पे देख लीजिए, यहाँ पे दिया गया किसके लिए चार्ज लगेगा और चार्ज जो है 1.1 यानी कि 2000 में इतना रुपया लगेगा। उसके बाद किसके लिए ये देख लीजिए, यहाँ पे मर्चेंट पेमेंट के लिए ये चार्जेस लगेगा जो कि 1 अप्रैल 2023 से, और ये जो है अभी फ़िलहाल में 1 अप्रैल से लागू किया जाएगा, यानी कि आज से ये लागू किया जाएगा। तो इसके लिए चलिए आर्टिकल एक न्यूज़पेपर का कटिंग देख लेते हैं। तो यहाँ पे देख लीजिए, यूपीआई से भुगतान करने पर कोई शुल्क नहीं लगेगा, राहत। तो यहाँ पे नीचे आप स्क्रॉल कीजिएगा तो यहाँ पे देख सकते हैं, नई दिल्ली एजेंसी बैंक खाता आधारित यूपीआई भुगतान पर किसी तरह का शुल्क नहीं लगेगा या पहले की तरह ही मुफ्त रहेगा। भारतीय राष्ट्रीय भुगतान निगम एनपीसीआई ने बुधवार को यह स्पष्टीकरण जारी किया है। इससे पहले इससे पहले ऐसी चर्चा थी कि यूपीआई से लेन देन पर शुल्क वसूला जा सकता है। एनपीसीआई ने बयान में कहा कि विक्रेता के पूर्व भुगतान साधन पीपीआई के जरिए लेन देन करने पर इंटरचेंज शुल्क लगेगा, यानी कि पीपीआई पे शुल्क लगेगा। पीपीआई के जरिए दो दो हज़ार से अधिक के यूपीआई लेन देन पर, आगे देख लेते हैं, यहाँ पे 1.1% शुल्क लगाया गया है। इसमें बताया गया कि इंटरचेंज शुल्क सिर्फ पीपीआई मर्चेंट लेन देन पे ही लगेगा, ग्राहकों पर कोई शुल्क नहीं लगेगा। पीपीआई के यूपीआई में जुड़ने के बाद ग्राहक के पास कोई भी बैंक खाता इस्तेमाल करने का विकल्प होगा। बैंक खाते से बैंक खाते में लेन देन ग्राहकों एवं विक्रेताओं दोनों के लिए मुफ्त होगा। मौजूदा समय में यूपीआई से 99.9 फीसदी लेन देन हो रहे हैं, जबकि पीपीआई के जरिए एक फीसदी से भी कम लेन देन हो रहे हैं। तो आपको कोई शुल्क नहीं लगेगा। ये न्यूज़ जो है फेक है, ये सिर्फ पीपीआई के लिए है, यानी कि मर्चेंट खाते के लिए है, व्यवसायक के लिए है।